कि प्रेंट्स आज के लेक्षे में हम लोग मैट्रिक्स के रोटेशन देखेंगे और मैट्रिक्स के रोटेशन बड़ी इंट्रेस्टिंग कॉंसेप्स हैं for example हमें मालेजी की छोटी से मैट्रिक्स की वन है यहां पर 12345678 और उसके बाद करेंगे तो यह आप विजुलाइज कर सकते हैं कि आपने रोटेट किया और फाइनली एक्टिवी क्या हुआ कि एड़े को नाइटिवी रोटेट करके प्रेंगे तो हमने यह जो मैट्रिक्स यहां पर ऑप्टेंड किया है रोटेशन करने के बा चल रहे कि इसने जुलि क्या हुआ तो मैं काम करते हैं कि यह जो मैट्रीक्स हमारी घीवेन है उस मैट्रीक्स का हम ट्रांस errजक निकाल रान प्र입ों निकालत है तो उसका मतलब क्या है कि हमारे वीकॉलयbnश हो जाएंगे 1234 यहां पर 5678 यहां पर 92 अगर आप रोटेटेड मैट्रिक्स को और यह ट्रांस्पोज वाली मैट्रिक्स दोनों को अगर आप एनलाइस करें तो हमें ऐसा दिख रहा है कि रोवाइस एलेमेंट्स को वाइस जो हमारे हैं उनको पर इवर्स कर दिया जैसे कि फॉर एक्जांपल हमें मानने की है हमारा सिंगल एर इस से को रिवर्स कर दिया है 951 अमरा 159 भी इसके बात वे अगर 267 अबरा ट्रांसपोर्स करके है यह देख रहे हैं कि यह इसका मतलब कि यह रिवर्स तें similarly ट्रांसपोर्स में 3711 और यहां 1173 तो सब्सक्राइब रिवर्स तें तो मैं 90 डिग्री क्लॉक्वाइज रोटेशन मिल जाएं इक फिर से इसको देखते हैं और प्रासेस को समझते हैं कि क्या होगा यह मेरी ट्रांसपोर्स मैट्रिक्स है इसमें क्या करना है कि रोवाइस को रिवर्स करने के लिए आपको पता है कि हमारे पास पॉइंटर प्रीवेस लेक्षर देखा है तो यहां सिंप्ली क्या कर रहा है कि रोवाइस रिवर्स करने हैं पहले फॉस्ट रोपे बैन सेकंड रोपे दें थर्ड रोपे फिर अंद फ्रिवर्स फॉपिशन सप्लाई करना है इसको कोड करकर देखते हैं थे मांटने चोटा से पहले सब करके रखा है है। Makes Space ऐने हमारे पास उकी मैट्रीक्स है परस्ट अब मेटर हमने जोग यूझर से कहला लिया है कि कितने रोबोज और कितने कोलम की आपके के पास एपर हमने इसको इन्पूत करा लिए यूजर से रो और कौल एंक सब्रक्रालज कोडन को ट्रांस्पोस्ट मेट्रिक्स टी में पीजे आई पोजीशन में स्टोर कर लिए फिर इसके बाद हमने क्या किया इसलिए आई कुस्टू जीरो से सी तक इसका मात सब क्या है यह जित्ते नमबर आफ कॉलम्स थे पहले अगर मैं लेज़े के तीन कॉलम्स थे जो हएंगे और हमने क्या किया है कि जो सबसे पहला है इसको माल लिया है और सबसे से लास्ट कॉलम्स इंडेक्स को हमने लिए करनव Mark कोब बतलकि 0 इंडेक्स वाले कॉलम को लेफ्ट हमने माना और राइट को हमने लास्ट वाला कॉलम माना लास्ट कॉलम इंडेक्स इसके बाद जब तक left is less than right तब तक हमने इन दोनों elements को एक्चेंज किया अब इसको आप समझे कि कौन सा element है ये ये आईत रोका left कोलॉम का एलेमेंट है और उसको हम आयत रोंके राइट कॉलम एलमेंट से एक्षेंज कर देदेगे और जूखी हमें एलेमेंट को में चेंज करके दिखाना इसमें इसका एक्ड्र सपास किया मतल्थ की और यह रफरेंश करेंगी फिर इसके प्रिंटिंग कराते हैं में ध्यान देना है कि जो रोस तेदे वो cold में convert हो और columns में convert होगे हैं इसलिए हम जो nestled loop चला रहे हैं उसमें आउटल लूप सी तक चलेगा और जो इनल लूप है वो आर्ट चलेगा वाए्नले हम क्या करेंगे कि को प्रिंट कर देंगे जो कि हमारी रोटेटेड मैटेक्स है आई इसको हम एक इंपूट करके देखते हैं पर एग्जामपल हमारे पास पोर रोज और थ्री कॉलम वाली मैट्रिक्स है माले थे हैं कि पहला वन टू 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 ट्री है पूर पाइट नाइन दें तैन एलेवन आप से कर सकते हैं कि रोटेटेड मैक्रिक्स है यह जो 90 डिग्री अ ग्लॉक्वाइज रोटेशन देमेटरिक्स है वसमें 10 11 12 एसको है राइक कर देता हूं लैक थिस 10 11 12 एक पहले कॉलम में 789 दूसर कॉलम में 4566 कॉलम में और 123 लास्ट कॉलम में पाइंट पीर नाइन अग्या आपको 90 डिगरी एंटी ग्लॉग वाइज रोटेशन करना है एक बाफिर से मैक्रिक्स को चेक कर रहते हैं और उसी पर और पास एक मैक्रिक्स है 123456789 और 10 11 12 एसके बाद इस मैक्रिक्स में ट्रांस पोस्काल रहते हैं एक पहले हम यह देख लिए थे लिए कि रोट 90 डिए एंटी एंटी क्लॉग वाइज रूते रहम कर रहें तो हमारी मैक्रिक्स कैसी इक्सपर्ट करें मैक्रिक्स एक्सपेक्टरिट है 3692 थें 25811 एं 147 और 10 एक काम करते हैं हैं कि ट्रांसपोर्स भी फाइंड में टते हैं और वेख ट्रांसपोर्स मत्रिक्स मां राधेल लिटे कैसी होगी esque23456789Bot 2011 इस मैं उमेट्रिक्स मेरी है इस मैंतुर्स में आप चेक और सकते हैं कि एट ग्योर उस ट्रांस्पोस में अगर आप कॉलम वाइज रिवर्स कर लें जैसे कि यह हमारा जिरो नंबर कॉलम पैरा कॉलम है और यहां पर रोटेटेड पैक्रिक्स उसमें 321 है यहां वाइं टू-3 है ट्रांस्पोस में और यहां पर 321 है तो इसका मतलब है कि इस एरे इसको एक अगरे पॉपलाई करना है रोटेशन अप्लाइब करना है तो हमने अलड़ी एक नाइटी डिग्री ट्रॉक्रइशन कर लिया तो इसको इसको डिसेड़ कर सकते हैं यह फिर ऐसी में चेंज करके ऐसा करते हैं तो जो लेफ्ट राइट है इसको टॉप-डाउन करना है तो प अब दॉण कर लिया और इसके बाद हमने काम करते हैं कि जो आउटर लूप है उसको कॉलम बाइज चलाथे तो नंबर ऑफ कॉलम्स सब्सक्राइब कजिक्जिंगी पहले पहले को अच्टविटी करते हैं बिर्फ करते हैं फिर इसके बाद जब तक कि की टॉप पपेस नंबर है वह मारी है को जो कॉलम नंबर है वह हमारा है है गारे एक्सचेंज हों जाएंगे तो पलस टоп को यह फूर। जे हो उसको कई तरफ लाएंगा प्लत्ति ख्जाएंगे Goes तो फाइनली हमारा हो जाएगा फिर से रिफ्रू कर लेते हैं कि क्या हमने सही किया कि आई पूस्ट जीरो कॉलम्स हमने स्टार्ट किया और लास्ट वालम तक हम आगे प्रोग्रस किये और कॉलम वाइज हमारा स्वापिंग हो रही है टॉप को जीरो इंडेक्स पे डाउन को इंडेक्स पे यह तो इसको सी माइनस बन करते हैं क्योंकि जो कॉलम्स है वही रोज में कनवर्ट वह तो टॉप इस देंग डाउन तब तक हम स्वापिंग कर रहे हैं टॉप इंडेक्स और आई माइन टॉप रो और आई कॉलम के लिमेंट को सिमिलरली डाउन रो एं आई या लेक्स वागरी ट्रक्टार कर देंगे और दॉप मीनस में करेंगे ऊपर की तरफ इसको बढ़ाएं फंड यह मैस्वें टी मैक्रक्स को प्रिंट कर देंगे लिए स्बाह सुरम एक काम कर लेदे हैं कि मैस्में स्लैशन या एंगल लगेफ एखेगे लगें इसको एक समी कॉला एक्सपेक्टेड है यहां पर रन करके देखते हैं, फोर रोर और ट्री कॉलम की मेट्रिक्स माल लेते हैं, वन टू थ्री तो आप चेक कर सकते हैं, यह ए अंति-Clockwise रोड़ेक्ट अप्नि मेट्रिक्स आडिए. एक स्वाचिन वीडियो रोड़ेक्स आडिए.